नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Class 11 NCERT Polity की किताब चल रहा था, चैप्टर 4 एग्जीक्यूटिव चल रहा है दोस्तों। तो पिछले वीडियो में हमने प्रेसिडेंट के बारे में इन डिटेल डिस्कस किए थे, तो आज है prime minister and council of ministers. शुरुआत करते हैं दोस्तों। पिछले वीडियो में हमने देखा था प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपने पावर्स को एक्सरसाइज करते हैं only on the advice of council of ministers, और ये Council of Ministers को हेड कौन करते हैं? Prime minister of India. So as the head of council of ministers, prime minister देश का most important functionary of the government बन जाते हैं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ एग्जीक्यूटिव में Prime Minister के पास लोकसभा की मेजोरिटी होना जरूरी है। अगर मेजोरिटी नहीं है तो Prime Minister को रिजाइन करना पड़ेगा। 1947 के बाद कई सालों तक कांग्रेस पार्टी के पास ये मेजोरिटी थी और कांग्रेस पार्टी का जो लीडर रहते थे वो Prime Minister बन जाते थे। बट 1989 से सिचुएशन थोड़ा सा बदल गया। कांग्रेस पार्टी की जो मेजोरिटी थी वो धीरे धीरे डाउन होता चला गया और वेरियस पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ आकर कोalition गवर्नमेंट बनाना शुरू किया। ऐसे सिचुएशंस में सारे पार्टीज मिलकर डिसाइड करते हैं किनको Prime Minister बनाना है, जो सबके लिए एक्सेप्टेबल है वही Prime Minister बन जाते हैं। एक एग्जाम्पल मैं बोल देता हूं, जैसे कि अभी का जो रूलिंग पार्टी है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, अब ये बेसिकली एक अलायंस है, एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के अंदर कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज का कोalition है। ऑब्वियसली बात है, इसमें मेजर पॉलिटिकल पार्टी तो बीजेपी है। अब बीजेपी के साथ कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज का कोalition है नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। इनसे पहले यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यूपीए, जब doctor Manmohan Singh Prime Minister थे। अब यूपीए के अंदर मेजर पार्टी तो इंडियन नेशनल कांग्रेस था। इंडियन नेशनल कांग्रेस के अलावा कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज का एक कोalition था यूपीए। वैसे कोalition पॉलिटिक्स के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। एक बार Prime Minister अपॉइंट होने के बाद वही डिसाइड करेंगे Council of Ministers में कौन-कौन होगा। Prime Minister सारे मिनिस्टर्स को रैंक्स एंड पोर्टफोलियोज अलोकेट करते हैं। रैंक्स मतलब क्या होता है दोस्तों? जैसे कि आपने कैबिनेट रैंक के बारे में सुना होगा, जो मेजर पोर्टफोलियोज है like minister of defence, minister of finance, minister of railways, minister of foreign affairs, ये सारे सीनियर लीडर्स को देते हैं दोस्तों। अब ये जो मेजर मेजर पोर्टफोलियोज होल्ड करने वाले जो मिनिस्टर्स है ना, इसे आप कैबिनेट बोल सकते हो। अब Prime Minister भी कैबिनेट का एक मेंबर है। तो और जो जूनियर लीडर्स होंगे उन्हें कभी-कभी डेप्यूटी मिनिस्टर बना देते हैं या फिर मिनिस्टर ऑफ स्टेट बना देते हैं। मिनिस्टर ऑफ स्टेट मतलब वो कैबिनेट मिनिस्टर को असिस्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह सारे Council of Ministers को Prime Minister रैंक्स एलोकेट करते हैं। साथ-साथ में पोर्टफोलियोज भी एलोकेट करते हैं। पोर्टफोलियोज मतलब क्या है, जो मिनिस्ट्री है, किसी को डिफेंस दिया, किसी को टेक्सटाइल दिया, किसी को स्टील दिया, किसी को पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस दिया, किसी को हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स दिया, ठीक है, इसी तरह। अब दोस्तों और एक बात, ये जो कैबिनेट के बारे में मैंने बोला, कैबिनेट आप बोल सकते हो इंडिया का सुप्रीम डिसीजन मेकिंग बॉडी है, क्योंकि उसमें Prime Minister है और सीनियर मिनिस्टर्स है, वही डिसाइड करेंगे इंपॉर्टेंट पॉलिसीज वगैरह। तो ये हो गया नेशनल लेवल की बात है या फिर सेंट्रल लेवल की बात है। अगर आप स्टेट में आओगे, स्टेट में Prime Minister की जगह कौन है, चीफ मिनिस्टर है। तो जैसे Prime Minister Council of Ministers को अपॉइंट करते हैं, वैसे स्टेट में चीफ मिनिस्टर बाकी सारे मिनिस्टर्स को अपॉइंट करते हैं। Now Prime Minister and all the ministers have to be members of the parliament, ठीक है। सेंट्रल लेवल की बात करें, Prime Minister एंड सारे जो Council of Ministers है वो मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट होना जरूरी है, लोकसभा या फिर राज्यसभा। अगर किसी को आप Prime Minister या फिर कोई भी मिनिस्टर बना देते हो जो एमपी नहीं है, तो छह महीने के अंदर उन्हें एमपी बनाना पड़ेगा। अब एमपी बनने का दो तरीका है, या तो लोकसभा एमपी या फिर राज्यसभा एमपी। अब लोकसभा एमपी बनने के लिए कोई भी एक लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्ट होके आना पड़ेगा, ठीक है। और राज्यसभा एमपी के लिए इलेक्शंस कैसे होते हैं मैंने आपको पहले ही बता दिया पिछले क्लासेस में। तो छह महीने के अंदर वो एमपी होना चाहिए, अगर वो एमपी नहीं बने तो उन्हें रिजाइन करना पड़ेगा। Now size of the Council of Ministers 2003 से पहले size of the Council of Ministers was determined according to the exigencies of time and requirements of the situation. देखिए 2003 से पहले एक गवर्नमेंट चाहे कितने भी Council of Ministers रख सकते थे रिक्वायरमेंट के हिसाब से, पर इससे क्या होता था दोस्तों, Council of Ministers का जो नंबर है या फिर साइज है वो बहुत ज्यादा होता था। ऊपर से जब कोई कोalition गवर्नमेंट होगा ना तो और भी ज्यादा होता था, क्योंकि देखिए कोalition पॉलिटिक्स में क्या होता है, एक पार्टी दूसरी पार्टी को ये बोल के अट्रैक्ट करेंगे कि आप हमारे फ्रंट ज्वाइन कर दो, आपकी पार्टी से हम दो एमपी को मिनिस्टर बनाएँगे। तो ऐसे करके size of the Council of Ministers बहुत ज्यादा हो रहा था। इसलिए 2003 में 91st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेके आया और एक रूल बनाया that the Council of Ministers shall not exceed 15% of the total number of members of the House of the People. मतलब देखिए लोकसभा का टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स कितना है, 545 है, इसका 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए Council of Ministers. अगर असेंबली में तो जो लेजिस्लेटिव असेंबली का टोटल स्ट्रेंथ है उसका 15% से ज्यादा नहीं होना चाहिए Council of Ministers का स्ट्रेंथ।
Now the Council of Ministers is collectively responsible to the Lok Sabha. अब ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होने का मतलब क्या है मैं आपको आगे बताऊंगा। वैसे आपको पता है कि Council of Ministers के पास हमेशा लोकसभा की मेजोरिटी का सपोर्ट चाहिए, अगर मेजोरिटी नहीं रहा तो उन्हें रिजाइन करना पड़ेगा। नाउ ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होने का मतलब ये है दोस्तों, अगर ऑपोजिशन कोई भी एक सिंगल मिनिस्टर के against vote of no confidence लेके आया और अगर ये vote of no confidence pass हो जाता है तो एंटायर Council of Ministers को रिजाइन करना पड़ेगा। अब ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का मतलब क्या है, देखिए ये बेसिकली ऑपोजिशन पार्टीज लेके आते हैं एक पर्टिकुलर मिनिस्टर के अगेंस्ट या फिर एंटायर गवर्नमेंट के अगेंस्ट भी आप बोल सकते हो। अगर उन्हें ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक से निभा नहीं पा रहा है, या फिर उन्हें ऐसा लगता है कोई एक पर्टिकुलर मिनिस्टर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ठीक से निभा नहीं पा रहा है, तो उनके अगेंस्ट वो नो कॉन्फिडेंस मोशन कॉल कर सकता है। अब देखिए कोई भी मोशन अगर पार्लियामेंट में या फिर असेंबली में पास होने के लिए मेजोरिटी का सपोर्ट तो चाहिए ना। अगर vote of no confidence pass होता है, इसका मतलब यह है कि जो Council of Ministers है उनकी मेजोरिटी चला गया है कि नहीं। अगर मेजोरिटी का सपोर्ट नहीं रहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है Council of Ministers को पूरा रिजाइन करना पड़ेगा, बेसिकली गवर्नमेंट गिर जाएगा। तो ये है दोस्तों कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होने का मतलब। अगर एक सिंगल मिनिस्टर के अगेंस्ट भी vote of no confidence pass हो जाता है तो एंटायर Council of Ministers को रिजाइन करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए और है कैबिनेट डिसीजंस में भी ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल वाला प्रिंसिपल आता है दोस्तों। मान लीजिए कैबिनेट के अंदर कोई डिसीजन ले रहा है, अगर कोई भी एक कैबिनेट मिनिस्टर वो पर्टिकुलर डिसीजन के अगेंस्ट है तो उनके पास दो ऑप्शन है, या तो उस डिसीजन से सहमत होना पड़ेगा या फिर कैबिनेट से रिजाइन करना पड़ेगा। मतलब समझ गए ना, कैबिनेट का जो डिसीजन है वो भी कलेक्टिवली होता है, कोई एक मिनिस्टर का डिसीजन नहीं होता। आप देखिए इंडिया में Prime Minister सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Council of Ministers Prime Minister के बिना एग्जिस्ट ही नहीं कर सकते, इसलिए हमेशा Prime Minister ओथ लेने के बाद Council of Ministers existence में आता है। अगर Prime Minister का डेथ होता है या फिर Prime Minister रिजाइन करता है तो ऑटोमेटिकली Council of Ministers भी डिसॉल्व होता है। पर देखिए अगर कोई और मिनिस्टर का डेथ होता है या फिर वो रिजाइन करता है तब कोई फर्क नहीं पड़ता, बस एक वैकेंसी क्रिएट होगा, वो वैकेंसी बाद में फिल करने से चलेगा। पर अगर Prime Minister रिजाइन करता है या फिर Prime Minister का डेथ हो जाता है तो पूरे जो Council of Ministers है वो डिसॉल्व हो जाएगा। तो बेसिकली Prime Minister एक लिंक है दोस्तों, जो एक तरफ Council of Ministers को कनेक्ट करता है, दूसरी तरफ पार्लियामेंट को, साथ साथ में प्रेसिडेंट को।
वैसे पंडित जवाहरलाल नेहरू साहब ने Prime Minister का रोल को the linchpin of government कहे थे। It is also the constitutional obligation of Prime Minister to communicate to the President all decisions of the Council of Ministers relating to the administration of the affairs of the Union and proposals for legislation. ये बात मैंने आपको पहले ही बोला था जब मैं प्रेसिडेंट के बारे में बात कर रहा था। Prime Minister हमेशा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के साथ कम्युनिकेट करना चाहिए Council of Ministers का डिसीजंस के बारे में, नए नए लेजिस्लेटिव प्रपोजल्स के बारे में। तो गवर्नमेंट का जितने भी इंपॉर्टेंट डिसीजंस है, पॉलिसीज है, वो सारे में Prime Minister of India involve है। Thus the power wielded by the Prime Minister flows from various sources. एक तो Council of Ministers को वो कंट्रोल करते हैं, लोकसभा का लीडरशिप हैंडल करते हैं, पूरे जो ब्यूरोक्रेटिक मशीन है या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है इसके ऊपर कमांड है, एक्सेस टू मीडिया है, वो अलग-अलग पर्सनालिटीज को इलेक्शंस में प्रोजेक्ट करते हैं। He project as national leader during international summitry as well as foreign visits. जब भी इंडिया का रिप्रेजेंटेशन होता है, जैसे कि जी ट्वेंटी हो गया, सार्क हो गया, बीमस्टेक हो गया, ये सभी इंटरनेशनल समिट्रीज में Prime Minister of India India को रिप्रेजेंट करते हैं एज द नेशनल लीडर। ये सबके बावजूद Prime Minister के पास जितने पावर्स है ना, उसका इफेक्टिवनेस डिपेंड करता है प्रिवेलिंग पॉलिटिकल कंडीशंस के ऊपर। मेरा कहने का मतलब है, अगर रूलिंग पार्टी को लोकसभा में सफिशिएंट मेजोरिटी है तो फिर कोई इश्यू नहीं है, अपने हिसाब से डिसीजंस ले सकता है, पॉलिसीज फॉर्मुलेट कर सकता है, कोई आपको पूछेगा नहीं। बट अगर आपका कोalition गवर्नमेंट है, मतलब दूसरा कोई पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्ट से आप Prime Minister बने हो, तो डिसीजंस लेने से पहले उनसे भी कंसल्ट करना पड़ेगा। बेसिकली उनको खुश रखना पड़ेगा। अगर वो खुश नहीं रहेंगे तो हो सकता है वो अपना समर्थन जो है वो वापस ले ले, फिर गवर्नमेंट गिर जाएगा। तो ये मैंने बोला, अगर रूलिंग पार्टी का सफिशिएंट मेजोरिटी है लोकसभा में, तभी Prime Minister अपने जो पावर्स है उसे इफेक्टिवली यूज कर पाएंगे। जैसे कि अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, उनको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि बीजेपी का सफिशिएंट मेजोरिटी है लोकसभा में। और एक एग्जाम्पल मैं बता देता हूं दोस्तों, 2018 में जब कर्नाटका लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस हुआ तो सबसे ज्यादा सीट्स मिले थे बीजेपी को, करीब 90 मिले थे, और कांग्रेस को करीब 65 मिले थे, और जेडीएस जनता दल सेक्युलर उनको करीब 37 सीट्स मिले थे। ये एक्चुअल नहीं है, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूं। नाउ अभी तीनों के पास मेजोरिटी नहीं था। अब किसी को भी अगर गवर्नमेंट बनाना है तो कोलिशन करना पड़ेगा किसी के साथ। अब ये जो कांग्रेस और जेडीएस ने क्या किया, एक साथ हो गया, और कांग्रेस ने जेडीएस को बोला, जिनको सबसे कम सीट्स मिला, बोला आपकी पार्टी से चीफ मिनिस्टर रहेगा, बस आप हमारे साथ रहो। तो इस केस में देखिए दोस्तों, जेडीएस का एक एमएलए चीफ मिनिस्टर तो बन गया, पर इनको हमेशा कांग्रेस को भी खुश रखना पड़ेगा ना, क्योंकि अगर कांग्रेस खुश नहीं है, अगर कांग्रेस के एमएलए अपना सपोर्ट वापस ले लेते हैं तो फिर ये गवर्नमेंट गिर जाएगा। अभी क्या हाल है कर्नाटका में? कर्नाटका में अभी तो बीजेपी का सरकार है, मतलब कुछ एमएलए इधर से निकलकर बीजेपी में ज्वाइन किया या फिर रिजाइन किया। तो बेसिकली ये जो मेजोरिटी वाली चीज है दोस्तों, ये हमेशा मेंटेन करना पड़ेगा और ये सबसे रिस्की है जब कोalition गवर्नमेंट होगा। तो एक कोalition गवर्नमेंट में Prime Minister का पावर्स तब सबसे ज्यादा होगा जब उनके पास सफिशिएंट मेजोरिटी है। जैसे मैंने आपको पहले बोला, 1947 से करीब 1989 तक ये इश्यू नहीं था। हमेशा कोई ना कोई एक पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी मिल जाता था, वो आराम से अपना गवर्नमेंट्स बनाते थे। पर 1989 के बाद इंडिया में कोalition पॉलिटिक्स ज्यादा हो गया दोस्तों, कोalition गवर्नमेंट आने लग गया। अब जब भी कोalition गवर्नमेंट रहते हैं उसमें ये सारे प्रॉब्लम्स रहते हैं, हमेशा उनको मेजोरिटी का डर रहेगा। काफी सारे गवर्नमेंट्स कोई और पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट वापस लेने से गिरा है। 1998 में जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे तभी कोalition गवर्नमेंट था। नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के अंदर काफी सारे पॉलिटिकल पार्टीज थे जो सपोर्ट किए थे। उसमें एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी था दोस्तों, ए आई ए डी एम के, इसे अन्ना डीएमके भी बोलते हैं। उस वक्त अन्ना डीएमके का लीडर थी जयललिता। अब जयललिता के बारे में तो आपने सुना ही होगा, former chief minister of Tamil Nadu थी। नाउ एक दिन अन्ना डीएमके ने क्या किया, अपना जो समर्थन वो वापस ले लिया। करीब 35 या 37 सीट्स थे अन्ना डीएमके के पास। जैसे उन्होंने अपना सपोर्ट वापस ले लिया, गवर्नमेंट गिरा, फिर से जनरल इलेक्शंस हुआ देश में। तो ये बस मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया कैसे ये कोalition पॉलिटिक्स चलते हैं। कोalition पॉलिटिक्स में कोई भी Prime Minister या फिर कोई भी चीफ मिनिस्टर प्रॉपर तरीके से 100% एफिशिएंसी से काम नहीं कर पाएंगे। तो पिछले कुछ सालों में ये सारे डेवलपमेंट्स की वजह से आजकल प्रेसिडेंट का जो डिस्क्रिशनरी रोल है वो ज्यादा हो गया है in the selection of prime ministers. देखिए, मैंने आपको इसके बारे में पिछले वीडियो में बताया था, इलेक्शन के बाद अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को भी क्लियर मेजोरिटी नहीं है तो प्रेसिडेंट को Prime Minister चुनना पड़ता है, जो आगे हाउस में अपना मेजोरिटी प्रूव कर सके। Secondly, the coalitional nature of Indian politics in this period has necessitated much more consultation between political partners, leading to erosion of prime ministerial authority. वही बात कर रहे हैं दोस्तों, आजकल प्राइम मिनिस्टरियल अथॉरिटी जो चीज है ना वो नहीं रहा। आजकल नहीं बोलूंगा, करीब आठ साल पहले तक या फिर दस साल पहले तक कोलिशनल पॉलिटिक्स की वजह से Prime Minister की जो एक्चुअल अथॉरिटी है वो नहीं रहता था, क्योंकि कोई भी डिसीजन लेने से पहले उन्हें सारे पॉलिटिकल पार्टनर से ये पूछना पड़ेगा कि आप खुश हैं, आप खुश हैं। अगर वो खुश नहीं है, हो सकता है वो अपना समर्थन वापस ले ले, फिर गवर्नमेंट गिर जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में कोई भी Prime Minister ठीक तरह से काम नहीं कर पाएगा। तो मेरा कहने का मतलब है प्राइम मिनिस्टरियल अथॉरिटी नहीं रहेगा। पर आज है वो, क्योंकि आज बीजेपी के पास वो मेजोरिटी है। Prime Minister नरेंद्र मोदी किसी से ना पूछकर एक डिसीजन ले सकता है, क्योंकि उन्हें वो सपोर्ट का टेंशन नहीं है। समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूं? Thirdly, it has also brought restrictions on the various prerogatives of the Prime Minister. देखिए, ये बात मैंने आपको पहले ही बोला था, Prime Minister डिसाइड करते हैं कि Council of Ministers में कौन-कौन होगा, मिनिस्टर्स को कौन-कौन सा पोर्टफोलियोज देना है, रैंक देना है, ये Prime Minister डिसाइड करते थे ना। बट कोalition पॉलिटिक्स में Prime Minister ये डिसाइड कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, क्योंकि कोalition करने से पहले ही ये डिसाइड हो जाता है एक एक पार्टी को कितने मिनिस्टर्स दे रहा है। वो बोलेंगे हमारे ये सारे एमपीज को आप मिनिस्टर बनाओ, इसे आप कैबिनेट रैंक दे दो, इसी तरह चलते हैं। तो Prime Minister का जो बेसिक प्रेरोगेटिव है अपने मिनिस्टर्स सेलेक्ट करने का, वो भी नहीं रहेगा। Fourthly, even the policies and programs of the government can not be decided by the Prime Minister alone. ठीक है, गवर्नमेंट की क्या-क्या पॉलिसीज होनी चाहिए, क्या-क्या प्रोग्राम्स होनी चाहिए, ये भी Prime Minister अकेला डिसाइड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज होंगे कोalition में, और वो सारे पॉलिटिकल पार्टीज की जो आइडियोलॉजीज है, स्ट्रैटेजीज है, वो भी डिफरेंट होगा। तो वो भी अपने हिसाब से बोलेंगे ऐसा होना चाहिए पॉलिसी, वैसे होना चाहिए पॉलिसी। कई सारे नेगोशिएशंस एंड कॉम्प्रोमाइजेस के बाद ही Prime Minister एक डिसीजन ले पाएंगे। And in this entire process the Prime Minister has to act more as a negotiator than as leader of government. देखिए, वैसे Prime Minister leader of the government होते हैं, पर एक कोalition गवर्नमेंट में Prime Minister को एक नेगोशिएटर का रोल निभाना पड़ेगा। Finally, at the state level a similar parliamentary executive exist though with some variations. देखिए, ये चैप्टर हमने शुरू किया था पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव ऑफ इंडिया से, अब तक हमने सेंट्रल लेवल की बातें किया। अब ये बोला जा रहा है स्टेट लेवल में भी ए सिमिलर पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव है दोस्तों, पर कुछ वेरिएशन है। वैसे आपको पता होगा हर स्टेट के लिए एक गवर्नर होता है जिसे प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं on the advice of central government. ठीक है, basically Council of Ministers president को एडवाइस करता है, कि किन किन को एज गवर्नर अपॉइंट करना है। तो हर स्टेट के लिए एक गवर्नर रहता है। अब हर स्टेट में जो चीफ मिनिस्टर्स है उन्हें अपॉइंट करता है गवर्नर, ठीक है। Now though the chief minister like the prime minister is the leader of the majority party in the assembly, the governor has more discretionary powers. देखिए प्रेसिडेंट के पास ज्यादा डिस्क्रिशनरी पावर्स नहीं है, ये मैंने आपको बोला था पिछले क्लास में। स्टेट के रेस्पेक्ट में गवर्नर के पास ज्यादा डिस्क्रिशनरी पावर्स है दोस्तों, अगर आप प्रेसिडेंट से कंपेयर करोगे। गवर्नर का पावर्स क्या क्या है हम आगे चैप्टर्स में डिस्कस करेंगे, ठीक है। नाउ स्टेट में भी जो चीफ मिनिस्टर है उन्हें मेजोरिटी मेंटेन करना होता है। Basically chief minister and council of ministers को स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की जो मेजोरिटी है वो हमेशा मेंटेन करना है। अगर मेजोरिटी नहीं है तो गवर्नमेंट गिर जाएगा। तो दोस्तों that's the end of it. अभी के लिए इस वीडियो को मैं फिनिश करता हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज बता दीजिएगा आप मुझे फॉलो कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, मेरा जो तरीका है पढ़ाने का वो चेंज करना है या नहीं करना है, ठीक है, ज़रूर बता दीजिएगा। तो अगले वीडियो में परमानेंट एग्जीक्यूटिव ब्यूरोक्रेसी से हम शुरू करेंगे। Till then bye bye, have a nice day.